दुनिया भर में कोरोना महामारी की वजह से जो संकट फैला है उसका अंदाजा शायद आपने और हमने पहले कभी नहीं लगाया था। कभी हमने ये सोचा नहीं था कि एक ऐसी महामारी का सामना हम लोगों को करना पड़ेगा जिसके बाद आपको और हम सबको अपने घरों में कैद रहना होगा, लॉकडाउन जैसी स्थिति आन पड़ेगी और सुरक्षा का ख्याल रखना इतना ज्यादा जरूरी हो जाएगा कि जान पर बन आन पड़ेगी। और उस वक्त ये तय करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कि कैसे हम इस बीमारी, इस महामारी से बच पाएंगे। एक तरफ तो देश कोरोना महामारी की दूसरी लहर से इस वक्त जूझ रहा है और आए दिन कोई ना कोई नई चिंता, नई परेशानी सामने आकर खड़ी हो जाती है और अब एक ऐसी ही इंफॉर्मेशन हम आपको देने वाले हैं। नमस्कार, Daily Buzz India में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नेहा वालिया। कोरोना का एक नया वेरिएंट जिसका पता लगाया गया है, ये ऐसा वेरिएंट है जो करीब 7 दिनों में आपका वजन कम करना शुरू कर देता है। वायरस का ये वेरिएंट ब्राजील में सबसे पहले मिला था, लेकिन वहां से एक ही वेरिएंट के भारत में आने की पुष्टि की गई थी। अब वैज्ञानिकों ने स्पष्ट किया है कि ब्राजील से एक नहीं बल्कि दो वेरिएंट भारत में आए हैं और ये दूसरा वेरिएंट B.1.1.28.2 काफी तेज है। सीरियाई हैमस्टर में परीक्षण से पता चला कि संक्रमित होने के 7 दिन में ही इस वेरिएंट की पहचान हो सकती है। ये वेरिएंट तेजी से शरीर का वजन कम कर सकता है और डेल्टा की तरह ये भी ज्यादा गंभीर और एंटीबॉडी क्षमता कम कर सकता है। यानी अब भारत में इस दूसरे वेरिएंट की पुष्टि होने के बाद ये बात तो साफ है कि ये वेरिएंट भी हल्के में नहीं लिया जा सकता। इस वेरिएंट के शरीर में आने के बाद तेजी से ये वजन कम करना शुरू कर देता है। पुणे स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की डॉक्टर प्रज्ञा यादव ने बताया कि B.1.1.28.2 variant बाहर से आए 2 लोगों में मिला था, जिनकी जीनोम सीक्वेंसिंग करने के बाद परीक्षण भी किया ताकि उसके असर के बारे में हमें पता चल सके। जबकि भारत में अभी तक इस वेरिएंट के ज्यादा मामले सामने नहीं आए हैं। हालांकि डेल्टा वेरिएंट के मामले ज्यादा हैं और ऐसे में सतर्कता बरतना, अलर्ट रहना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ये एंटीबॉडी के स्तर को कम करता है, जिससे दोबारा आपके संक्रमित होने की संभावना बढ़ जाती है। उन्होंने ये भी बताया कि इसी साल जनवरी में कोरोना वायरस के P1 वंश का पता चला, जिसे 20J501 YEV3 नाम से भी जाना जाता है। इसमें 17 तरह के स्पाइक प्रोटीन पर बदलाव देखे गए थे, जिनमें N501Y, E484K और K417N शामिल है। इसी दौरान P2 वंश भी भारत में आया था, जिसके बारे में अब पता चला है।
इस वायरस के स्पाइक प्रोटीन में E484 के नामक अमीनो एसिड बदलाव मिला है, जिसके इनमें N501Y और K417N नामक परिवर्तन नहीं है। जानकारी में ये भी बात सामने आई है कि अब तक इस वेरिएंट की वजह से 9 में से 3 हैमस्टर की मौत हो चुकी है। विदेश यात्रा से लौटे 69 और 26 वर्षीय 2 लोगों के सैंपल की सीक्वेंसिंग की गई थी। रिकवरी होने तक ये दोनों रोगियों में लक्षण नहीं था, लेकिन इनके सैंपल के बाद जब B.1.1.28.12 variant का पता चला तो उसका 9 सीरियाई हैमस्टर पर 7 दिन के लिए परीक्षण किया गया। इनमें से 3 की मौत शरीर के अंदरूनी भाग में संक्रमण बढ़ने से हुई और इसी दौरान शरीर में फेफड़ों में इंफेक्शन की बात और एंटीबॉडी के स्तर के भी कम होने की जानकारी मिली। इस अध्ययन में यह भी देखने को मिला है कि जिन 2 लोगों में ये वेरिएंट मिला है वो बिना लक्षण वाले थे, लेकिन जब इस वेरिएंट से सीरियाई हैमस्टर को संक्रमित किया गया तो गंभीरता के बारे में पता चला। वैज्ञानिकों के मुताबिक कोरोना वायरस के ज्यादातर परीक्षण सीरियाई हैमस्टर पर हो रहे हैं और ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर B.1.1.28.2 से जुड़े मामले बढ़ते हैं तो इसका असर इंसानों पर काफी गंभीर हो सकता है। इस बात से ये तो साफ साफ कहा जा सकता है कि ये वेरिएंट इंसानों के लिए बेहद खतरनाक हो सकता है और ऐसे में अगर ये वेरिएंट शरीर में प्रवेश कर जाता है तो उसके बाद इंसान का वजन 7 दिनों में तेजी से गिरने लगता है। उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आप लोगों के काम आएगी और साथ ही आप Daily Buzz India को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।